एक नगर में एक राजा रहते थे, एक दिन विद्वान संत राजा के नगर पहुँचे, राजा संत के पास गए और उन्हें अपने महल में आने के लिए आमंतरित किया, राजा ने संत की बहुत सेवा की, राजा की सेवा से संत प्रसन हुए तथा जाते समय राजा को एक में एक कावच पर मंतर लिखा है जिसे पढ़ लेना लेकिन इस से पहले यह ताबिच मत खोलना राजा ने संत द्वारा दिये गए ताबिच को गले में पहन लिया कुछ दिन बाद राजा के नगर पर सत्रू ने आक्रमन कर दिया सत्रू से राजा की सेना हार गई राजा अपने प्राण बचा कर जंगल में भाग गया और छिप गया उसे गुफा में सत्रू के सैनिकों की कदमों की अवाज सुनाई दी फिर राजा को लगा मैं फस गया हूँ और सब कुछ खत्म हो गया है यह सैनिक मुझे बंदी बना लेंगे तबी राजा को संत के ताबिच की याद आई राजा ने तुरन ताबिच खोला और कागज निकाला उस पर लिखा था यह समय भी कट जाएगा राजा को यह पढ़कर थोड़ा सुकून मिला फिर कुछ देर बाद सैनिकों के कदमों की आवाज आनी बंद हो गई राजा ने गुफा से जाक कर देखा तो सैनिक वहां से काफी दूर चले गए थे फिर राजा अपने राजे की तरफ पहुँचा और उसके प्राण बच गए और उसके बाद राजा ने अपनी सेना को फिर से इखटा किया और अपने सत्रों पर आकर्मन किया इस आकर्मन के बाद राजा की विजह हुई और राजा का अपने राजे में खुब सत्कार हुआ अच्छे दिन हो या बुरे दिन हमें से नहीं रहते हमें यह ध्यान डखना चाहिए कि समय बदलता रहता है बुरा वक्त हो तो यह सोचना चाहिए कि यह समय भी कट जाएगा ऐसी ही काहनी देखने के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें